कि जब भी आप पेन ड्राइव को इंसर्ट कर रहा होता है ना, तो उस पेन ड्राइव में जो भी डेटा होता है वो ऑडियो या वीडियो फाइल नहीं, वो एक इनक्रिप्टेड फाइल होता है। उस इनक्रिप्टेड फाइल को हमारा कंप्यूटर का ड्राइवर जो है रीड करता है, वो एक स्पेशल लैंग्वेज में, स्पेशल कोड में ही लिखा रहता है। उसको हमारा ड्राइवर रीड करता है और वो सारे इन्फॉर्मेशन को पास करता है हमारे सॉफ्टवेयर के पास। अब वो जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो जो इनक्रिप्टेड फाइल है उसको डिक्रिप्ट करता है और उसके जो भी वीडियो या ऑडियो फाइल है उनको ऐसे फॉर्म में चेंज करता है, ऐसे विजुअल्स और ऐसे साउंड्स में कन्वर्ट करता है, ताकि हम लोगों को वो अच्छे से समझ में आ पाए कि भाई मेरे हाथ में तो पिंक बॉक्स है। हाँ, ये भी कोई बात हुआ? सामने वाला भी इंसान सोच रहा होगा कि भाई ये अपना दिमाग घर पे छोड़कर आता है या लेकर आता है। इसे पूछ रहे हैं कि लंच क्या किया तो बता रहा है मेरे हाथ में पिंक डब्बा है। और जैसे ही हमारा जो यूजर इनपुट होता है, अगर उसमें करेक्ट डेटा फिल होता है तो उस फ्लैग को हम लोग ट्रू कर देंगे, और अगर वो ट्रू होगा तो हमारा प्रोग्राम आगे एग्जीक्यूट होगा, और अगर वो फॉल्स ही रह गया तो हमें एक एरर मैसेज के साथ हमें अपने एग्जीक्यूशन को अबॉर्ट कर देना है।
Hello students, this side Harsh Bhardwaj welcome you all into the another amazing sessions of Code India. जैसा कि आप सभी को पता है कि CBSE ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार क्लास 6 to 8 के लिए Coding और क्लास 9 to 12 के लिए data-science को इंट्रोड्यूस करा है अपने करिकुलम में 2021-22 सेशन के बाद। तो आज की क्लास में हम लोग introduction to coding class 7 के फर्स्ट चैप्टर को डिस्कस कर रहे होंगे, जहां पर अभी तक हम लोगों ने बुलियन डेटा टाइप को डिस्कस कर रखा है, और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे कि how do we validate user input in programming. हम लोग यूजर इनपुट को अपने Programming के अंदर किस प्रकार वैलिडेट कर सकते हैं, ये हम लोग इस चैप्टर में सीखेंगे। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये एक इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अगर इसकी समझ आपको नहीं है तो आप किसी भी प्रोग्राम को करेक्टली नहीं रन कर सकते। इनफैक्ट ये एक ऐसा टॉपिक है जिसका एप्लीकेशन आपके लाइफ में आने वाले आप जितने भी प्रोग्राम लिखेंगे ना, ऑलमोस्ट 90% प्रोग्राम जहां भी आप यूजर के इनपुट के बेसिस पर आप कोई भी एक्शन परफॉर्म करोगे वहां पर इसकी जरूरत पड़ेगी। और मेरी मानो तो आपके लाइफ में जो 90% ऑफ the problem होगा उसमें यूजर इनपुट की यूज आपके पास आएगी और वहां पर आपको यूजर इनपुट को वैलिडेट करना सीखना होगा कि किस तरीके से हम लोग यूजर इनपुट को वैलिडेट करें, उसके लिए क्या क्या स्टेप्स लें, ये सब काफी डिटेल में सीखना होगा आपको। तो अभी हम लोग काफी फंडामेंटल अपना प्रिपेयर करेंगे कि किस तरीके से हम लोग यूजर इनपुट को वैलिडेट करते हैं। इसके अलावा इस चैनल पर IOI से रिलेटेड भी बहुत सारे स्टेप्स पड़े हुए हैं, जैसे कि ZIO के PYQ question, ZCO के PYQ question, IOI के बारे में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस हैं। तो अगर आपको नहीं पता है कि IOI क्या होता है तो ऊपर आई बटन पर आ रहे लिंक पर क्लिक कर आप जान सकते हैं कि IOI कितना इंपॉर्टेंट एग्जाम है और वो आपको कितनी सारी गोल्डन अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है अगर आप इस एग्जाम को क्वालिफाई करते हैं तो।
ओके, तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि इतने अमेजिंग कंटेंट्स आपसे कभी मिस ना हो पाए और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलो आज के हम लोग क्लास को शुरू करते हैं और सीखते हैं how do we validate user input in programming. इससे पहले हम लोग एक छोटा सा एग्जांपल लेंगे और उस छोटे से एग्जांपल से समझेंगे कि आखिर यूजर इनपुट को वैलिडेट कराना कितना जरूरी है। सपोज that आप लोगों ने बहुत सारे मीडिया प्लेयर का यूज किया होगा और एक बहुत ही फेमस मीडिया प्लेयर है VLC media player. अगर आप लोग विंडोज यूज करते होंगे तो आप लोगों ने अपने लाइफ में कभी ना कभी VLC media player जरूर यूज किया होगा। तो जब भी हम लोग कोई मीडिया प्लेयर को यूज करते हैं, सपोज that हमारे पास पेन ड्राइव और उस पेन ड्राइव में कुछ वीडियोस या ऑडियोज फाइल्स हैं और जब भी हम उसे अपने कंप्यूटर में लगाते हैं तो आखिर क्या होता है ऐसा कि हमारा जो भी वीडियो है या ऑडियो प्ले हो जाता है। तो सबसे सिंपल उसका फर्स्ट स्टेप ये होता है कि जब भी आप पेन ड्राइव को इंसर्ट कर रहे होते हैं ना, तो उस पेन ड्राइव में जो भी डेटा होता है वो ऑडियो या वीडियो फाइल में नहीं, वो एक इनक्रिप्टेड फाइल होता है। उस इनक्रिप्टेड फाइल को हमारा कंप्यूटर का ड्राइवर जो है रीड करता है, वो एक स्पेशल लैंग्वेज में, स्पेशल कोड में ही लिखा रहता है। उसको हमारा ड्राइवर रीड करता है और वो सारे इंफॉर्मेशन को पास करता है हमारे सॉफ्टवेयर के पास। अब वो जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो जो इनक्रिप्टेड फाइल है उसको डिक्रिप्ट करता है और उसके जो भी वीडियो या ऑडियो फाइल है उनको ऐसे फॉर्म में चेंज करता है ताकि हम लोग इजीली समझ पाए उस वीडियो या ऑडियो को। मतलब कि जो हमारा GUI है वो उस मीडिया प्लेयर के कारण होता है। मतलब जो भी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, मतलब कि स्क्रीन पर जो भी हमें वीडियो या ऑडियो दिख रहा होता है वो एक्चुअली उस फॉर्मेट में पेन ड्राइव में नहीं स्टोर रहता है। वो हमारा जो सॉफ्टवेयर होता है VLC media player, वो उसको डिक्रिप्ट करके ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करता है, ऐसे विजुअल्स और ऐसे साउंड्स में कन्वर्ट करता है ताकि हम लोगों को वो अच्छे से समझ में आ पाए। ठीक है,
अगर यहाँ पर हम VLC media player की बात करें तो सपोज that कि हमारे पास कोई PDF है, सपोज that अगर हमारे पास कोई PDF है या हमारे पास कोई एक्सेल सीट है, अगर हम इसको पार करते हैं VLC में, मतलब अगर हम इसको रन करते हैं VLC media player से या किसी PDF document को हम लोग
VLC media player से रन अगर करते हैं हम लोग, तो अगर या तो PDF को रन करें या हम लोग एक्सेल को रन करें, वो हर बार एरर थ्रो करेगा और बोलेगा कि this type of file is not supported by VLC media player. इस तरीके का आपको
एक मैसेज दिखेगा कि this type of file is not
supported by VLC media player. तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वो जो सॉफ्टवेयर डिजाइन किया गया है उसमें जो कोड लिखा गया है वो इस तरीके से लिखा गया है कि वो कोड केवल ऑडियो और वीडियो इनपुट के लिए ही वैलिड है। मतलब कि वो कोड तभी प्रोसीड करेगा, वो कोड तभी एग्जीक्यूट हो पाएगा जब जो यूजर है वो इनपुट में या तो ऑडियो फाइल दे या तो वीडियो फाइल दे। अगर वो PDF file देता है तो भी एग्जीक्यूट नहीं होगा और अगर वो एक्सेल फाइल देता है तो भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। और आप लोगों ने इस चीज को फेस करा होगा, जब आपने VLC media player software को यूज करा होगा तो ये सारी चीजें आपने फेस करी होगी। इनफैक्ट बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जब आप मोबाइल में कोई PDF सपोज that mobile में आप अपने कोई पीडीएफ डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करते हो और चाहते हो उसको कि इमेज के ऐप के द्वारा खोल लो या गैलरी से खोल दो, तो वो नहीं खुलता। उसके लिए आपको एडोबी का पीडीएफ व्यूअर या एक पीडीएफ व्यूअर नाम का ऐप भी है या एडोबी का पीडीएफ नाम का भी एक ऐप आता है, उन दो ऐप्स के हेल्प से ही आप उस डॉक्यूमेंट को खोल सकते हो और उसके अंदर के डेटा को रीड कर सकते हो। उस पीडीएफ फॉर्मेट को आप लोग ना तो एक्सेल शीट में खोल सकते हो, ना तो किसी इमेज वाले सॉफ्टवेयर में खोल सकते हो और ना ही कोई मीडिया प्लेयर में खोल सकते हो, ठीक है। तो इस बात का हमें ख्याल रखना चाहिए कि कोई भी सॉफ्टवेयर जो है ना उसके लिए यूजर इनपुट डिफरेंट तरीके का होता है। जिस तरीके के यूजर इनपुट के लिए उसके अंदर कोड लिखा गया है उसी टाइप का यूजर इनपुट हमें प्रोवाइड करना चाहिए। तो I think हमको लगता है कि यहाँ तक बहुत अधिक क्लैरिटी आ चुकी होगी कि कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई भी प्रोग्राम जब डिजाइन किया जाता है तो एक खास सेट ऑफ यूजर इनपुट के लिए डिजाइन किया जाता है। अगर उस यूजर इनपुट की जगह हम गलत यूजर इनपुट डालते हैं तो हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होता है या वो हमारा सॉफ्टवेयर रन नहीं करता है, ठीक है। तो उसी के बारे में बेसिकली हम लोग यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो एक एक लाइन हम लोग देखेंगे क्योंकि इसका हर एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो an important part of making sure that your program works fine is to validate that the user enters valid values in the place where you are expecting an input from the user. बोल रहा है कि अगर आप चाहते हो कि आपका जो प्रोग्राम है बिल्कुल सही तरीके से एग्जीक्यूट कर जाए तो आपको यूजर के द्वारा इंटर किए गए जो वैल्यूज है उनको वैलिडेट करना होगा। वैलिडेट के मतलब का मतलब ये पुष्टि करना होगा कि जो भी यूजर इनपुट डाल रहा है वो एक वैलिड वैल्यू डाल रहा हो। ये नहीं कि अगर पूछा जा रहा है कि नंबर्स डालो तो वो अल्फाबेट डाल रहा है। अगर बोला जा रहा है सपोज that अगर हमारे प्रोग्राम में पूछा गया कि बताइए क्लास में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थे तो आप ए डाल रहे हो, तो वो तो कोई नंबर नहीं हुआ ना। अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट मांगा जा रहा है तो आप कोई ना कोई नंबर डालोगे, ठीक है। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रोग्राम जो है बिल्कुल अच्छे से वर्क करे, जैसा आप चाहते हैं वैसा वर्क करे, तो आपको ये इंश्योर करना होगा कि जो भी यूजर इंटर कर रहा है वो एक वैलिड वैल्यू हो, ठीक है, वैलिड वैल्यू हो, ठीक है। और जहां पर आप लोग इनपुट एक्सपेक्ट कर रहे हो वहां पर बिल्कुल वैलिड वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। For example, consider someone asking you a question, what did you have a lunch for today? So to answer this question, you should answer the person what food item you had for lunch. Imagine you are okay. तो बोल रहा है कि जैसे कि आप मान लीजिए एक इसमें एग्जांपल बताया जा रहा है कि सपोज आपसे कोई आता है और पूछता है कि आखिर आपने लंच में क्या खाया था, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए इसमें? आपका आंसर होना चाहिए कि आपको उस फूड आइटम का नाम बताना जो फूड आइटम आप लंच में खाए हैं। लेकिन आप बोल रहे हो कि भाई मेरे हाथ में तो पिंक बॉक्स है, हाँ? ये भी कोई बात हुआ? सामने वाला भी इंसान सोच रहा होगा कि भाई ये अपना दिमाग घर पे छोड़कर आता है या लेकर आता है, इसे पूछ रहे हैं कि लंच क्या किया तो बता रहा है मेरे हाथ में पिंक डब्बा है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा कि वो सामने वाला इंसान भी कंफ्यूज हो जाएगा। तो ठीक वही होता है कि जब जो यूजर जब हमारा प्रोग्राम जो इनपुट मांग रहा होता है यूजर से, अगर उस इनपुट के अलावा कोई और इनपुट दिया जाता है, किसी और तरीके का इनपुट दिया जाता है, तो हमारा प्रोग्राम जो है वो कंफ्यूज हो जाता है और हमारा प्रोग्राम बिल्कुल ही एग्जीक्यूट अच्छे से नहीं हो पाता है। अगर एग्जीक्यूट होता भी है तो पार्शियली एग्जीक्यूट होता है या गलत एग्जीक्यूट होता है, जैसा कि हम नहीं चाह रहे होते हैं। यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि similarly in programming whenever you create a variable, programming में जब भी आप कोई भी वेरिएबल बनाते हैं जिसका कि कोई स्पेसिफिक डेटा टाइप होता है, जैसे कि हम बनवा दिए कोई हमारा वेरिएबल है ए जो कि इंट डेटा टाइप का है, तो अगर हम वेरिएबल बनाए किसी स्पेसिफिक डेटा टाइप का तो इस ए के अंदर कोई इंटीजर ही स्टोर होना चाहिए, ठीक है, कोई इंटीजर ही स्टोर होना चाहिए। अगर हम यहाँ पर कोई स्ट्रिंग वैल्यू स्टोर कर देते हैं तो ये हमारा प्रोग्राम अच्छे से रन नहीं कर पाएगा, ठीक है। Specific data type and you are expecting a user to enter certain value in that data type. अगर आप कोई वेरिएबल बनाए हैं किसी स्पेसिफिक डेटा टाइप का और चाहते हैं कि यूजर उसी डेटा टाइप का डेटा आपके वेरिएबल में इनपुट करे, so you should make sure that the user enters the right type of value. तो आपको श्योर करना हो कि जो यूजर है वो राइट वैल्यू डाल रहा हो अगर आप अपने प्रोग्राम को चलाना चाहते हैं तो, ठीक है। तो और हम लोग नीचे जाते हैं, okay, which won't cause any error during the program execution. तो यहाँ पर अगर शॉर्ट में लिखा जाए तो यही बोल रहा है कि सपोज that आप अपने प्रोग्राम में अगर कोई वेरिएबल बनाते हो किसी स्पेसिफिक डेटा टाइप का, ठीक है, किसी स्पेसिफिक डेटा टाइप का अगर आप वेरिएबल बना रहे हो तो आप एक्सपेक्ट करोगे कि यूजर जो है जो भी डेटा इनपुट डाले वो इसी स्पेसिफिक डेटा टाइप का ही डेटा हो, ताकि आपके प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के दौरान कोई भी एरर नहीं आए, ठीक है। This validation of input plays a vital role while writing a program. जब
जब भी आप प्रोग्राम को लिख रहे होगे तो ये जो वैलिडेशन ऑफ इनपुट है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आपका प्रोग्राम अच्छे से एग्जीक्यूट होगा।
ओके, तो अब क्वेश्चन आता है कि हम कैसे वैलिडेट करेंगे। इसके कुछ तरीके हो सकते हैं कि सपोज जब आप प्रोग्राम बनाते हो और आप किसी भी वेरिएबल को कोई स्पेसिफिक डेटा टाइप दिए और चाहते हो कि इस वेरिएबल में कोई specific type of data he store हो, कोई और डेटा अगर कोई स्टोर करे तो स्टोर ना हो, तो सिंपल इस तरीके से हम लोग कोड लिखेंगे कि जैसे ही गलत डेटा इनपुट किया जाएगा वहां पर कुछ रेड साइन आ जाए या लिख दे कि this type of input is not supported, या इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। या हम लोग फ्लैगिंग के कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे जो कि अभी हम लोग आगे पढ़ने वाले। तो इसके तीन चार तरीके हैं। इसमें अभी सबसे बेसिक तरीका है फ्लैगिंग का, तो हम लोग देखेंगे कि फ्लैगिंग का कॉन्सेप्ट क्या है। लेकिन इसके अलावा ये बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, जैसे कि आप अगर फेसबुक पर कोई फॉर्म भरे और वहां पर आपसे एज पूछा जा रहा है, आप अपना मोबाइल नंबर डाल दोगे तो वहां पर लिखता है ना this is not valid type of age, या अगर ईमेल आईडी लिखा हुआ है और वहां पर आप अपना नंबर डाल दोगे तो आप नीचे लिख कर आ जाता है कि this is not a valid type of email ID, ठीक है। तो उसके आगे आप भर ही नहीं सकते फिर। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप तभी उस फॉर्म को कंप्लीट भर पाओगे जब आप बिल्कुल सही से डेटा भरोगे। तो कहीं ना कहीं फेसबुक इंश्योर कर लिया कि जो हमारा यूजर है वो बिल्कुल सही सही डेटा डाले और जैसे ही वो लॉगिन पर क्लिक करेगा या साइन अप पर क्लिक करेगा तो इजीली हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि computer program behaves exactly the way how a flow chart flow. जैसे कि हमने इसके पिछले क्लास में फ्लो चार्ट देखा था ना कि डिफरेंट डिफरेंट फ्लो चार्ट कैसे बनता है, कि पहले यूजर से इनपुट लेना और जो हम लोग इनपुट लिए उस पर अलग अलग ऑपरेशन होगा और उसके बाद हमारा आउटपुट आता है। इस तरीके से जनरल फ्लो चार्ट होता है, ठीक है। तो बोल रहे कि हमारा जो कंप्यूटर प्रोग्राम है ना वो एग्जैक्टली फ्लो चार्ट के फ्लो की तरह ही बिहेव करता है। अगर इससे अलग, अगर फ्लो चार्ट में दिया गया कि कोई इंटीजर टाइप का ही डेटा वेरिएबल में आना चाहिए, तो अगर आप इंटीजर डालोगे तभी ये सही से एग्जीक्यूट हो पाएगा, नहीं तो ये सही से एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। तो उसके लिए क्या कर, नहीं तो क्या आ जाएगा, एरर आ जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, a very common way of validating user input in flagging out the wrong input. Flagging out the wrong input मतलब जैसे कोई रॉन्ग इनपुट डाले तो आप रेड फ्लैग कर दो कि नहीं यहाँ पर गलत है। फ्लैग करना का मतलब कि उसको कोई आप सिंबल दे दो या उसको कोई रेड से कुछ लिख दो उसके लिए, ताकि उसको पता चल जाए कि हाँ ये फ्लैग है। तो वहां से क्या होगा, आपके प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन बंद हो जाएगा। जैसे ही आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा था, जैसे ही यूजर ने गलत इनपुट डाला वहीं से आप अपने प्रोग्राम को टर्मिनेट कर दो। तो टर्मिनेट करने का फायदा क्या होगा कि उसके बाद बहुत सारे स्टेप्स जो हमारे कंप्यूटर को करने थे वो हमारे कंप्यूटर करने से बच जाएगा, जिससे हमारे प्रोग्राम का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी घट जाएगा, जिससे हमारा प्रोग्राम कम से कम रिसोर्सेस में भी अच्छे तरीके से परफॉर्म करेगा, ठीक है। जो कि ऐसा होता है कि हमारा जो पहले के जमाने में होता था कि हमारा प्रोग्राम जो है पूरा एकदम एग्जीक्यूट हो गया और लास्ट में देखता था कि यार जो यूजर इनपुट डाला है ऊपर वो तो गलत डाला है, तो ये जो नीचे हम जो भी प्रोसेस की है उसका तो यूज ही नहीं आएगा क्योंकि ऊपर में जो इनपुट है वही गलत है। तो जितना भी प्रोसेस होता है वो सारा का सारा वेस्ट हो जाता था, एक कंप्लीट वेस्ट होता था। तो इसलिए बहुत सारा टाइम, एनर्जी और रिसोर्सेस वेस्ट होता था। तो इसलिए हम लोग अपने Programming में फ्लैगिंग का कॉन्सेप्ट यूज करने लगे कि हमारा प्रोग्राम तो बिल्कुल सही है, उसमें बहुत सारे स्टेप्स भी थे, कंप्यूटर ने वो सारे स्टेप्स को भी करा, लेकिन जब पता चला कि ऊपर में जो इनपुट डाला गया था वही गलत था, तो लास्ट में उसको एरर थ्रो करना पड़ा क्योंकि वो कंपाइल्ड कर ही नहीं पाएगा। तो क्यों ना जहां पे जैसे ही वो हमारा यूजर इनपुट है वो गलत इनपुट डाले, वैसे ही हम लोग फ्लैगिंग के कंसेप्ट को यूज करके वहीं पर फ्लैग आउट कर देंगे और हमारा कोड को टर्मिनेट कर देंगे। तो उससे क्या होगा कि बहुत सारा टाइम, एनर्जी, रिसोर्सेज बचेगा। तो यही लिखा हुआ है, common practice is to set a flag in a program which has a default value false if the user input matches the, इसको हम लोग जूम कर लेंगे, matches the expected input, you will reset the flag to true and execute. If the user value is set to false, you will abort the execution by throwing an error message. देखो जो मैंने बोला था एग्जैक्टली वही यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर बोला गया कि फ्लैगिंग के कंसेप्ट में क्या होता है, हम लोग एक फ्लैग नाम का वेरिएबल बनाते हैं जिसको हम लोग इनिशियली फॉल्स रखते हैं, और जैसे ही हमारा जो यूजर इनपुट होता है, अगर उसमें करेक्ट डेटा फिल होता है तो उस फ्लैग को हम लोग ट्रू कर देंगे, और अगर वो ट्रू होगा तो हमारा प्रोग्राम आगे एग्जीक्यूट होगा, और अगर वो फॉल्स ही रह गया तो हमें एक एरर मैसेज के साथ हमें अपने एग्जीक्यूशन को अबॉर्ट कर देना है। ठीक है, आने वाले समय में इसके हम लोग बहुत सारे यूजेस देखेंगे। बस इतना समझ लो कि फ्लैगिंग एक कंसेप्ट होता है जिससे हम लोग रॉन्ग यूजर इनपुट लेने से बचते हैं या हम लोग यूजर के इनपुट को वैलिडेट करते हैं। ठीक है, जनरली क्या होता है कि यूजर इनपुट जो है सही डालते हैं, क्योंकि यूजर जो होता है हमारा वो एक समझदार व्यक्ति होता है, तो बहुत जगह ऐसी प्रॉब्लम तो आती नहीं है, और ना ही प्रोग्राम में बोला जाता है कि यूजर इनपुट को वैलिडेट करना है। बस आप लोग जान लो कि यूजर इनपुट वैलिडेशन भी एक प्रोसेस होता है और एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रोग्राम हमेशा सही से एग्जीक्यूट हो जाए। ठीक है, इसके बाद हम लोग सीखेंगे मैथ्स ऑपरेशन इन Programming. ठीक है, क्या होता है कि चूंकि हमारे पास डेटास हैं, डेटास को हम लोग एक वेरिएबल में स्टोर कर चुके हैं। अब वेरिएबल में स्टोर आखिर क्यों किए हैं, उसमें कुछ ना कुछ ऑपरेशंस करने के लिए ना। तो बेसिकली एक ऑपरेशन होता है अरिथमेटिक ऑपरेशन। ठीक है, अरिथमेटिक ऑपरेशन, और अरिथमेटिक ऑपरेशन के अंदर आता है मैथमेटिकल ऑपरेशन। ठीक है, तो वही हम लोग बेसिकली पढ़ने जा रहे हैं। ये काफी ज्यादा जूम हो गया, इसको हम लोग थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। चलो, तो now that we have understood how to declare and initiate a variable and how to validate the user input, let us now understand how we can perform mathematical operation on these variable. जैसा कि हमें पता है कि हमें variable का मतलब समझ में आ गया, variable में किसी भी डेटा को स्टोर करना हमें अच्छे से आ चुका है। इसके अलावा हम लोगों ने यूजर इनपुट को वैलिडेट करना भी सीख लिया। अब हम लोग सीखेंगे कि जो भी हमारे पास वेरिएबल है उनके अंदर जो भी डेटा स्टोर है उनके ऊपर मैथमेटिकल ऑपरेशन हम लोग कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। तो ऐसे करके हम लोग मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। ठीक है, डिफरेंट यहाँ पे मैथमेटिकल ऑपरेशन दिए हुए हैं कि एडिशन, सब्सट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन और मॉडुलस, ये पांच मैथमेटिकल ऑपरेशन हम लोग को इसमें पढ़ने हैं। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही। हम लोग मैथमेटिकल ऑपरेशंस को जस्ट इसके नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अगर कोई भी डाउट बचा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, भर दो पूरा कमेंट बॉक्स को। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, it will boost our motivation, और प्लीज शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.